आश्रम, क्लास ऑफ 83 और एनिमल जैसी फिल्मों में अपने एक्टिंग का जादू चलाकर Bobby Deol ने खूब तारीफ बटोरी। भले ही उन्होंने इंडस्ट्री में एक स्टार किड के तौर पर एंट्री ली, लेकिन आज लोग उन्हें उनकी एक्टिंग की वजह से ही पहचानते हैं। धर्मेंद्र के बेटे होने के बाद भी उन्होंने अपना स्टारडम अपने दम पर कमाया है। फिर भी Bobby Deol मानते हैं कि उन्होंने करियर में एक ऐसी फिल्म की है जिससे वो बेहद निराश थे। Bobby Deol आज अपना 55वां बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। उन्होंने अपने करियर में 44 फिल्में की हैं, लेकिन जिसमें से 26 साल पहले उनकी फिल्म करीब के वक्त वो बेहद इमेच्योर थे। उनका मानना है कि उन्हें उस दौरान थोड़ा मेच्योर होना चाहिए था और एक इंटरव्यू में उन्होंने इस बात का जिक्र करते हुए बताया था कि जैसे मेच्योरिटी उनके अंदर अब है वो उस वक्त होनी चाहिए थी। वहीं बॉबी से पूछा गया कि उन्हें विलन और चॉकलेट बॉय में से कौन सा किरदार ज्यादा पसंद है। इस जवाब में उन्होंने कहा था कि कुछ भी नहीं। उनका कहना था कि वो दोनों किरदारों में से कुछ भी नहीं चुनेंगे। अभिनेता के रूप में उन्होंने बहुत कुछ सीखा है। 1990 के वक्त उनमें मेच्योरिटी नहीं थी, ये बात उन्हें काफी निराश करती है। 1998 में रिलीज हुई करीब को विधु विनोद चोपड़ा ने डायरेक्ट किया था और बॉबी अब सोचते हैं कि फिल्म में बिरजू वाले किरदार के लिए उनमें अब जैसी मेच्योरिटी होनी चाहिए थी। फिल्म करीब ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म किया था। वो भोला और निर्दोष किरदार बॉबी शायद ही भूल पाए। उनके लिए वो उनके करियर की सबसे खास फिल्म थी जिसे वो शायद ही भूल पाए। वहीं आपको बता दें, उनकी वर्क फ्रंट की बात करें तो अभिनेता फिल्म इंडस्ट्री में आज भी एक्टिव हैं और धीरे-धीरे करियर में और आगे बढ़ रहे हैं। एनिमल के बाद उनके पास जो है 5 अपकमिंग प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में हैं, जिसमें कुछ साउथ की फिल्में हैं और एक फिल्म में Bobby Deol जो है विलन का किरदार भी निभाते हुए नजर आ रहे हैं। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा और इस तरह की बॉलीवुड की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़ रहिए India News के साथ।